हरिओम श्री राम अम्बदन्य। मैं मनोज सिंह श्रीवास्तव वानोरी बहुभाषिक केंद्र पुणे से हूँ। मैं दो हज़ार तेरह के दिन का अनुभव मैं शेयर करना चाहता हूँ। दो हज़ार तेरह मई को नाहू तुझिया प्रेमी का एक बहुत बड़ा भक्तिमय प्रोग्राम डीवाई पाटिल स्टेडियम में होने वाला था। उस समय में मैं मुंबई के मीरा रोड में रहता था। एक दिन पहले से दिमाग में चल रहा था कल बहुत बड़ा उत्सव है, वहाँ जाना है। बाई चांस उस समय में फैमिली के सारे मेंबर्स होम टाउन गए हुए थे, मैं घर पे अकेला था। पूरी रात एक्साइटेड था कि कल सुबह जाना है और सुबह मुझे चार बजे नींद टूट गई। घर में अकेला रहने की वजह से घर की साफ सफाई भी नहीं थी। फिर कल से ऑफिस जाना है और मैं काम करने लगा। किचन के बालकनी टेरेस में एक बालकनी होती थी और वो घर के लेवल से बालकनी के लेवल में दो फीट का डिफरेंस डाउन में था वो। तो सारे मॉप वगैरह बालकनी में होते थे। तो मैंने क्या किया, वहाँ से एक मॉप निकाला, पूरे घर की सफाई किया और सफाई करते करते मैं बालकनी सफाई करने चला गया। और सफाई करने जब गया तो बाई चांस वो ग्लास बंद हो गया। मैं आठवें माले पे बालकनी में अकेला खड़ा हूँ और मुझे कोई सुनने वाला नहीं, मुझे कोई देखने वाला नहीं और मैं फ़ोन भी नहीं कर पा सकता हूँ। कंटिन्यूसली परेशान हूँ कैसे बाहर निकलूँ और आठ बजे मुझे बस के स्टेशन लोकेशन पे पहुँचना है। सुबह पाँच बजे से लेकर छः बजे तक, सात बजे तक कंटिन्यूसली मैं परेशान हूँ, जैसे एक पक्षी कहीं पिंजड़े में फंस जाए और वहाँ से निकलना वो उसके लिए बहुत मुश्किल है। और वो आठ बजे की मेरी गाड़ी निकलने वाली है, दिमाग में वो चल रहा है। मैं बोला Bapu अभी करूँ तो क्या करूँ, और मैं ग्लास को उठाने की कोशिश कर रहा हूँ, खसकाने की कोशिश कर रहा हूँ, ग्लास कैसे बाहर निकल जाए। और उस पूरे ग्लास में सिक्स एम एम का पूरा मोटा जाड़ा ग्लास लगा हुआ था। पूरी कोशिश करते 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 कुछ भी नहीं हो पा रहा, मैं निकल नहीं पा रहा हूँ। और मैं ऐसे झुक कर ग्लास को उठाना चाह रहा हूँ कि ऐसे उठकर बाहर निकाल लो, लॉक फंसा हुआ है, कुछ भी कुछ भी नहीं हो पा रहा है। फाइनली डेढ़ घंटे के बाद वो ग्लास क्रैक हो जाता है। मैं ऐसे झुका हूँ और ग्लास गिरता है टूटकर, और वो ग्लास से मैं पार करके अंदर जाता हूँ, पूरे किचन में ग्लास गिर जाता है। उस समय तो निकल के मैं डीवाई पाटिल के लिए उत्सव में चला गया। पैर में हल्की सी खरोच आई थी बाहर निकलने के टाइम पे।
पूरा उत्सव का आनंद लिया। रात में वापस आया। दूसरे दिन मैं ग्लास वाले को बुलाया। ग्लास वाला आया, उसने देखा ऐसा ऐसा ग्लास चेंज करना है। तो उसने पूछा मेरे से हुआ कैसे ये? तो मैंने बताया ऐसे ऐसे हुआ और ग्लास गिरा। बोला आप जिस पोजीशन में थे और ग्लास क्रैक हुआ और इतनी जाड़ा गल, इतनी मोटी ग्लास, अगर वो ग्लास चाहता तो आपके सर के अंदर गया होता। वो सर के अंदर तो क्या, मेरे बॉडी में किधर नहीं भी नहीं लगा। और उस समय जब वो ग्लास वाले ने मुझे बताया कि इस तरीके से ऐसा हो सकता था, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वो सिर्फ और सिर्फ हमारा Sadguru कर सकता है और कोई भी नहीं। और हम किसी भी परिस्थिति में हो, Sadguru हमें हर परिस्थिति में अपने आंचल में, अपने गोद में रखता है। बस हरिओम श्री राम अम्बंदन।